आप सभी को मेरा नमस्कार। साथियों, आज के व्याख्यान में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संपादित पुस्तक मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और इस पुस्तक का शीर्षक है समय से संवाद जन विकल्प संचयिता। संपादक हैं प्रेम कुमार मणि और प्रमोद रंजन। साथियों, अनन्य प्रकाशन के द्वारा संपादित ये पुस्तक हमें न केवल 21वीं सदी के हाल बेहाल से रूबरू कराती है, अपितु हमें इतिहास की एक ऐसी यात्रा कराती है जो इतिहास को वर्तमान और भविष्य के साथ संयोजन करती हुई दिखाई देती है। आइए साथियों, समय से संवाद जन विकल्प संचयिता संपादक प्रेम कुमार मणि और प्रमोद रंजन की कलम से इस पुस्तक के ग्यारहवें अध्याय के बारे में हम जानते हैं, जो आस्था नहीं वैज्ञानिक चेतना पर आधारित है, जिसका शीर्षक है आस्था नहीं वैज्ञानिक चेतना। पिछले कुछ दिनों से मेरे मन में बार बार यह बात आ रही है कि हम कहाँ जा रहे हैं। एक तरफ मुल्क में वैज्ञानिक तकनीकी संस्थानों का जाल बिछ रहा है, जिसमें लाखों युवा विज्ञान और तकनीक की उम्दा पढ़ाई कर रहे हैं। दूसरी ओर हमारी सामाजिक प्रवृत्तियों में धर्मांधता, कट्टरता और अवैज्ञानिकता का जोर बढ़ता जा रहा है। जब हमारी पीढ़ी तरुणाई में थी तब 21वीं सदी का सुनहला स्वप्न देखती थी। हम समझते थे इस स्वप्निल सदी में वर्ग तो शायद कुछ रह जाएं, वर्ण और जाति का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा। समाज में ज़्यादा समानता होगी, न्याय होगा। पंडे और मुल्ले अजायब घरों की चीज़ हो जाएंगे, इनकी जगह प्रखर बौद्धिक आध्यात्मिक गुरु ले लेंगे, आदि आदि। लेकिन जो हुआ सो आपके सामने है। सुनहला स्वप्न दुह स्वप्न की तरह हमें डरा रहा है। वर्ग, वर्ण, जाति सबकी खाई बढ़ी है, असमानता बढ़ी है। पंडे और मुल्ले तो अब राजनीति से लेकर साहित्य तक की पहरेदारी कर रहे हैं। वे बड़ी संख्या में विधानसभाओं और संसद में पहुंच चुके हैं। 1950 के दशक में एक धर्मभीरु राष्ट्रपति ने जब बनारस में पंडों के पैर धोए थे, तब समाजवादी चिंतक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने इसके खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया था। आज मंत्री और मुख्यमंत्री खुलेआम ऐसी बेशर्मी कर रहे हैं और कोई इनके खिलाफ एक बयान तक नहीं देता।
मुझे बड़ा झटका तब लगा जब पिछले दिनों सेतु समुद्रम मामले में राष्ट्र को की संचित मूर्खता बलबला कर सामने आई। जिस रोज विश्व हिंदू परिषद ने इसके खिलाफ राष्ट्रव्यापी बंद का आयोजन किया था, मैं दिल्ली में था। मुझे आवश्यक कार्यवश एक जगह जाना था, लेकिन नहीं जा सका क्योंकि जगह जगह विहिप का बैनर लगाए भाजपाई रंगरूट राह रोके हुए थे। अपने कमरे में टीवी पर मैं समाचार देख रहा था। राष्ट्र की विराट मूर्खता के भव्य दर्शन से मैं अचंभित था। यह एक नया भारत था या कहें 21वीं सदी के भारत की ये नई अंगड़ाई थी। फिर तो मूर्खता की प्रतियोगिता शुरू हो गई। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के अधिकारियों ने सर्वोच्च न्यायालय में हल्फनामा दायर किया कि राम के संबंध में हमारे पास कोई पुरातात्विक साक्ष्य नहीं है। उन अधिकारियों ने वही कहा था जो सच था, लेकिन इसे लेकर मारामारी शुरू हो गई। जिन्ना के बारे में एक टिप्पणी देकर अपने घराने में अपना राजनीतिक स्वत्व खो चुके आडवाणी को लगा कि यही मौका है कि पुनः धर्मांधता की दीक्षा ली, ले ली जाए। वे आगे आए और भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण और केंद्र सरकार पर हमला किया। केंद्र सरकार की दादी अम्मा को लगा कि यही मौका है अपनी विदेशी मूल को देसी चाशनी में डुबोने का। उन्होंने कट्टरता और दिमागी दिवालियेपन के सामने खुद को वैसे ही बिछा दिया जैसे उनके दिवंगत पति ने शाहबानो मामले में मुस्लिम कट्टरपंथियों के सामने खुद को बिछा दिया था। समाजवादी घरानों से आए राजनेताओं को लगा कि लोहिया जी भी तो रामायण मेला लगाते थे, जो हो रहा है सो होने दो। ऐसी चीज़ों पर ज़्यादा मगज लगाना ठीक नहीं। देश के कवियों, लेखकों, संपादकों में से भी मेरे जानते कोई सामने नहीं आया कि पूरे मामले को तर्क और बुद्धि के चश्मे से देखा जाए। मूर्खता के इस जलजले से सब सहमे हुए थे। राम हमारी आस्था के चीज़ हैं, उनकी रक्षा तो होनी चाहिए। कुल मिलाकर यही भाव सामने आया। मैं भी रामायण का बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। दुनिया भर में मेरे जानते किसी भी भाषा में वैसी कृति नहीं है जैसी कि रामायण है। हमारे देश का दुर्भाग्य है कि उसे केवल राम की कथा के रूप में स्वीकार किया गया है। रामायण में जो शाश्वत सत्य है वह यह है कि राजपद व्यक्ति को भ्रष्ट बनाता है। किसी भी महापुरुष को वह राजत्व से बचने की सलाह भी देती है। रामायण के नायक पुरुष राम को लें, वह जब तक राजपद से दूर रहते हैं बहुत ही प्रगतिशील हैं। आयोनिजा सीता जो जनक को खेत में लावारिस मिली थी, उनसे विवाह करते हैं राम। संभवतः संस्कारों का यह शिव धनुष था जिसे तोड़ने से तमाम राजा सकुचा रहे थे और जनक को लगने लगा था कि सीता अब कुंवारी रह जाएगी। आज के इस प्रगतिशील जमाने में भी ऐसी लड़की से विवाह करने के लिए कितने युवा तैयार होंगे, इसे आप समझ सकते हैं।
शायद इस विवाह के कारण भी राम को अयोध्या का अभिजात तबका स्वीकार नहीं कर सका और उन्हें वनवास की सजा मिली। अब वनवास को लीजिए। राम सबरी जो वनवासिनी थी, आज की आदिवासी स्त्री का झूठा बेर खाते हैं, वनवासियों के साथ ही रहते हैं, गरीब जनता के इस हद तक घुल मिल जाते हैं कि एक साधारण गरीब कुर्बे की ही भांति उनकी स्त्री का भी अपहरण हो जाता है। और तब राम आदिवासियों वनवासियों की ही सेना तैयार करते हैं। वह अयोध्या के भरत से सहायता नहीं मांगते और लंका के रावण को पराजित कर सीता को मुक्त कराते हैं। ये राम के जीवन का एक अध्याय है जो बहुत ही प्रगतिशील तत्वों से जुड़ा हुआ है। एक बात ध्यान देने की यह भी है कि राम के इस जीवन का संस्कार विश्वामित्र ने किया है, जो गैर ब्राह्मण है। लंका विजय के बाद राम अयोध्या के राजा ही नहीं बल्कि ब्राह्मण वशिष्ठ के पौरोहित्य से भी जुड़ जाते हैं। और अब देखिए कि राम का पतन शुरू हो जाता है। सीता के लिए आठ आठ आंसू रोने वाले और संग्राम करने वाले राम उसकी अग्नि परीक्षा लेते हैं और अंततः घर निकाला दे देते हैं। जो राम सबरी के झूठे बेर खाता था, अब शंभुक का सिर तलाश तराश लेता है। और जिस राम की तुलसीदास ने रावण रथी विरत रघुबीरा कहकर प्रतिष्ठा की है, वही राम अपने ही विरत पुत्रों से रथी होकर संग्राम करता है। कोई आश्रय नहीं कि अपने ही पुत्रों के हाथ पराजित होने वाले राम ने सरयू में जल समाधि ले ली। यह है राम का पतन। राजा बनकर राम रावण से भी ज़्यादा पतित हो जाता है। रामायण का ये अमर संदेश है कि ये राजपद व्यक्ति को भ्रष्ट बनाता है। मैंने तो इस रूप में रामायण को देखा है और उसे विश्व की अद्भुत साहित्यिक कृति मानता हूँ। आस्था विचित्र चीज़ है। जिन चीज़ों को हम विस्तार से नहीं जानते उन्हीं चीज़ों के बारे में हम एक कल्पना कर लेते हैं और फिर ये कल्पना आस्था का रूप ले लेती है। गैलीलियो के ज़माने में पादरियों का मानना था कि पृथ्वी ही केंद्र में है और सूर्य उसका चक्कर लगाता है। वे पृथ्वी को स्थिर और सूर्य को चलते हुए देखते रहे थे। विज्ञान की गहराई में गए बिना ये उनकी आस्था हो गई थी। गैलीलियो ने दूरबीन और विज्ञान से प्राप्त सूचनाओं के आधार पर बतलाया कि पृथ्वी ही सूर्य का चक्कर लगाती है। तब पादरी समूह समेत पूरे यूरोप के लोगों को लगा कि गैलीलियो ये क्या कह रहा है। गैलीलियो उसी इटली के थे जहां की सोनिया रही है। गैलीलियो को सच कहने के लिए एकांतवास की सज़ा मिली थी। बाद में गैलीलियो ने दबाव में आकर यह भी कहा कि मैंने जो कहा वह गलत है, लेकिन यूरोप ने गैलीलियो को एक प्रतीक के रूप में लिया।
गैलीलियो ने विश्व में तकनीकी क्रांति का सूत्रपात किया और आज की दुनिया गैलीलियो की दुनिया है, पादरियों की नहीं। मैं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के उन ईमानदार अधिकारियों की प्रशस्ति करना चाहता हूँ जिन्होंने सर्वोच्च न्यायालय में ठीक ठीक बात रखी। दूसरा हल्फनामा तो गैलीलियो का दूसरा हल्फनामा बनकर रह गया। आखिर उन्होंने क्या कहा? कुल मिलाकर उनकी बात यही थी कि राम के बारे में उनके पास पुरातात्विक साक्ष्य नहीं है। पुरातत्व इतिहास से जुड़ा विषय है। भारतीय इतिहास के विद्यार्थी ये जानते हैं कि न तो आदि न प्राक इतिहास में राम आते हैं, न ज्ञात इतिहास में। भारतीय इतिहास की ठोस शुरुआत हड़प्पा काल से होती है, फिर प्राक वैदिक, वैदिक और उत्तर वैदिक काल आते हैं। अब वैदिक काल का पुरातात्विक प्रमाण मांगेंगे तो इतिहासकार ज़्यादा से ज़्यादा वेद ग्रंथ दे सकेंगे। इंद्र या पुरंदर के वज्रास्त्र मेरे जानते नहीं मिले हैं, कभी मिल जाएँगे तो इससे इतिहास में एक नया मोड़ आएगा। पुरातात्विक सर्वेक्षण से जुड़े लोग उसे दिखला सकेंगे। सौ साल पहले हमारे पास हड़प्पा, buddha, अशोक आदि के पुरातात्विक साक्ष्य नहीं थे। उस समय सर्वेक्षण से यदि इनके प्रांगण प्रमाण मांगे जाते तो वे यही कहते कि हमारे पास ठोस प्रमाण नहीं है। नालंदा, विक्रमशिला, कुम्हरार जैसी खुदाइयाँ सौ साल के भीतर की हैं। इन खुदाइयों से इतिहास के अध्ययन और सोच में मोड़ आए हैं। यदि भविष्य में राम, हनुमान और सीता के पुरातात्विक साक्ष्य मिले तो उससे भी इतिहास में मोड़ आएँगे और तब भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण दिखला सकेगा कि ये राम की अस्थि है और ये जनक का शिव धनुष। लेकिन अभी आप भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण से आशा क्यों करते हैं कि वह कहीं न कहीं से कोई प्रमाण दे ही? गलती तो सर्वोच्च न्यायालय की है जो उसने राम को लौकिक दायरे में लाने की कोशिश की। लोग जिस आस्था की बात करते हैं उसे पहले सर्वोच्च न्यायालय ने ही तोड़ा है। लोग इतने कायर हैं कि डर से सच कहना नहीं चाहते। उन्हें संविधान द्वारा दिए गए अभिव्यक्ति के अधिकार का वाजिब इस्तेमाल करना भी नहीं आता। इसी अंक में राम और रामायण पर दो लेख दिए जा रहे हैं। श्री सुरेश पंडित का लेख रामायण पर द्रविड़ आंदोलन के नेता पेरियार ई वी रामास्वामी के नजरिए को सामने रखता है, तो कवि दिनकर का लेख राम कथा के विविध पक्षों को दर्शाता है। राम को लेकर हमारे यहाँ अनेक काव्य लिखे गए, वे हमारे मिथक हैं। जो लोग मिथकों को इतिहास में शामिल करना चाहते हैं वे नहीं चाह जानते कितनी मूर्खता कर रहे हैं। मिथक हमें परिकल्पनात्मकता प्रदान करते हैं। buddha या मार्क्स या गांधी मिथक नहीं हो सकते। उन्हें जब हम मिथक बनाना चाहेंगे तो यह भी मूर्खता होगी। राम का सबसे खूबसूरत प्रयोग भक्ति काल के शूद्र कवियों ने किया। राम का नाम लेकर वे जातिवाद और ब्राह्मणवाद पर हमला कर रहे थे, पर उनके राम दशरथ नंदन राम नहीं थे। आडवाणी और सोनिया ने, सर्वोच्च न्यायालय और विही भाजपा की मंडली ने कभी एक बार कबीर के राम पर भी विचार किया है। हम बार बार किसी असभ्य घटना को मध्ययुगीन घटना बताकर उपहास करते हैं, लेकिन अपने सोच में हम मध्य युग से पीछे जा रहे हैं।
buddha और महावीर के युग से भी पीछे। राम को लेकर, रामायण को लेकर कोई सांस्कृतिक बहस होगी तो उससे हमारे समाज को सांस्कृतिक ऊर्जा मिलेगी, लेकिन विमर्श और बहस की संस्कृति तो विकसित हो। पूजा और आस्था से केवल अंधविश्वास फैलेगा और ये अंधविश्वास समाज को अन्याय और असमानता के गहवर में धकेल देगा। ये था साथियों पुस्तक का ग्यारहवां अध्याय, जिस पुस्तक को हम एक कालजयी कृति कहते हैं और जो समय से संवाद करती है, जिनके संपादक प्रेम कुमार मणि और प्रमोद रंजन हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।